दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel learning is earning by Prabhash पे। तो दोस्तों, बहुत दिनों से क्वेश्चन आ रहा था कि सर अगर हम बिगिनर हैं और हम स्टॉक सिलेक्शन करके लाइक पेपर ट्रेडिंग और वर्चुअल ट्रेडिंग करके पहले सीखना चाहते हैं, कॉन्फिडेंस गेन करना चाहते हैं, फिर रियल मार्केट में आना चाहते हैं, तो आपको जो intra day का जो सिलेक्शन है, जो स्टॉक सिलेक्शन है, उसमें जो कंफ्यूजन आ रहा था वो इस वीडियो के माध्यम से मैं कंफर्म देखिएगा आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा और एक प्लेटफॉर्म के बारे में बताऊंगा जहां पे आपके अदर डाउट भी क्लियर हो जाएंगे, यानी कि जब भी आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आपको वहीं पे जाना है। तो एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखिएगा कि जब भी आप देखते हैं, जब भी मॉर्निंग में आप आ, उठते हैं और मार्केट ओपन होता है तो सबसे पहले आपको दो इंडेक्स पे फोकस करना है। एक तो निफ्टी बैंक, चूँकि ये देखिएगा मेजर इंडेक्स है जो निफ्टी 50 में देखिएगा अपना पार्टिसिपेशन रखते हैं। अगर निफ्टी बैंक डाउन जा रहा है तो इसका मतलब मार्केट भी डाउन जाएगा, अगर निफ्टी बैंक अप जा रहा है तो इसका मतलब निफ्टी 50 भी अप जाएगा। तो पहले तो आपको क्या चेकआउट करना है, निफ्टी बैंक का मोमेंटम, कि निफ्टी बैंक किस तरीके से मोमेंटम दे रहा है। निफ्टी बैंक ने जब मोमेंटम दे दिया तो आपको फोकस करना है निफ्टी 50 पे कि निफ्टी 50 कंपैरेटिवली निफ्टी बैंक के कंपैरिजन में किस तरीके का मोमेंटम दे रहा है। जैसे कि फॉर एग्जांपल निफ्टी बैंक ज़्यादा वीक देखने को मिल रहा है, लेकिन निफ्टी 50 हो सकता है अदर स्टॉक्स के थ्रू लाइक रिलायंस इंडस्ट्री या फिर टीसीएस या फिर एचडीएफसी बैंक, किसी के वजह से भी क्या कर रहा है, अपने आप को होल्ड कर रहा है, यानी कंपैरेटिवली कम गिर रहा है। तो वो मोमेंटम भी आपको चेकआउट कर लेना है। अब आती है स्टॉक सिलेक्शन की बात। तो स्टॉक सिलेक्शन में सबसे पहले देखिएगा आपको एक चीज क्लियर रखनी है कि आज मुझे किस सेक्टर पे काम करना है। पहला क्वेश्चन आपको खुद से क्या पूछना है कि आज मुझे किस सेक्टर पे काम करना है। मान लीजिए निफ्टी देखिएगा अप है, निफ्टी बैंक भी अच्छे मोमेंटम में और आपको पता है कि हेल्दी मोमेंटम रहेगा, तो आप एक डिसाइड करेंगे एक सेक्टर कोई भी हो सकता है like pharma, IT, metal, banks, fertiliser, textile, कोई भी सेक्टर होता है, ये आपको पहले से डिसाइड करना पड़ेगा। ये सेक्टर कोई भी हो सकता है, बट आपको ये याद रखना है कि उस सेक्टर को सेलेक्ट करने के बाद जो सबसे बड़ा काम है वो है स्टॉक सिलेक्शन। वो स्टॉक सिलेक्शन क्या होना चाहिए, वो उस सेक्टर का फंडामेंटल स्टॉक होना चाहिए, क्योंकि अगर वो सेक्टर ऊपर जाएगा तो उस सेक्टर का जो राजा होता है, उस सेक्टर का जो फंडामेंटल स्टॉक होता है वो कंपैरेटिवली जल्दी ऊपर जाएगा और तेजी से देखेगा उस पर्टिकुलर सेक्टर के साथ वर्क करेगा। तो बाई चांस मान लीजिए आज मान लीजिए निफ्टी मेटल को सिलेक्शन आपने किया होता तो निफ्टी मेटल में आज अच्छा अप ट्रेंड देखने को मिला आपको, देखिएगा डेढ़ परसेंट से ज़्यादा का अप ट्रेंड देखने को मिला। तो निफ्टी मेटल का देखिएगा जब आपने सिलेक्शन करा तो सबसे बेस्ट स्टॉक कौन है वो आपको निकालना है, और उसके बाद अगर आप देखेंगे बेस्ट स्टॉक को निकालने के बाद उसके फंडामेंटल को चेक करना है। कहाँ पे चेक करना है? टिकर टेप वेबसाइट पे। कहाँ पे? टिकर टेप वेबसाइट पे। और पांच की फैक्टर को चेक करने के बाद आपका इंट्राडे स्टॉक सिलेक्शन हो जाएगा। ये आपको बिगिनिंग में एकदम ध्यान रखना है। बिगिनिंग में आपका जो स्टॉक है वो पिटा हुआ स्टॉक नहीं होना चाहिए, क्योंकि कभी तो आप देखिएगा मैक्सिमम टाइम आप प्रॉफिट में रहोगे, क्योंकि पिटे हुए स्टॉक्स में तेजी से मूव आता है, लेकिन केवल एक बार स्टक हो गए और वो सारे प्रॉफिट चले जाएंगे। तो फंडामेंटल पे आपको ध्यान देना है। तो अगर आप देखेंगे तो मेटल सेक्टर में जो टॉप कैपिटलाइजेशन है वो आपको पता है कुछ ही कंपनियों की है, जिसमें Tata steel one of them है। तो आपको देखना है कि टाटा स्टील मजबूत शेयर है कि नहीं है। तो इसके लिए मैं पांच फैक्टर बताऊंगा इसी प्लेटफॉर्म पे जिसको आपको वॉच आउट करना है और उसके बेसिस पे आपको इंट्राडे स्टॉक सिलेक्शन करना है। तो सबसे पहले बात करेंगे, देखिएगा आज बढ़िया मोमेंटम आया है टाटा स्टील में, जैसा कि आप देखेंगे डेढ़ से दो परसेंट का मोमेंटम आया है। अगर आप देखेंगे तो बहुत बढ़िया तरीके से मोमेंटम देखने को मिला, एक लो देखने को मिला 844 का, फिर 864 का हाई देखने को मिला, तो दो ढाई परसेंट तक का मोमेंटम इसमें आया था। अब आपको देखना है क्या इस प्लेटफॉर्म पे जाके सबसे पहले यहाँ पे जितने भी फैक्टर होते हैं, इंट्रिंसिक वैल्यू ग्रीन होनी चाहिए, आरओई और एफडी रेट यानी कि रिटर्न ऑन इक्विटी और एफडी रेट का कंपैरिजन कराएं तो बेटर होना चाहिए, डिविडेंड बेटर होना चाहिए, और यहाँ पे कोई भी रेड फ्लैग नहीं होना चाहिए। एक दो देखिए चीज़ें देखा, कुछ कंपनियां अच्छी हैं बट डिविडेंड नहीं देती तो कोई भी बात नहीं है, लेकिन यहाँ पे ओवरऑल कोई भी रेड फ्लैग नहीं होना चाहिए, ये आपको दिमाग रखना है। ये पहला देखिएगा एक पिन पॉइंट है, नोट कर लीजिए, और ये रोज आपको टिकर टेप पे ही करना जाके, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें लर्न कर सकें। फिर आगे बात करेंगे तो देखिएगा सेकंड चीज आपको देखना है यहाँ पे सेक्टर का पी और देखिएगा स्टॉक का पी, तो ये देखिएगा इसके कंपैरिजन में कम होना चाहिए। तो अगर ये सेक्टर से कम है तो इसका मतलब अंडर वैल्यूड स्टॉक है, लेकिन ये अंडर वैल्यूड हो इसके कंफर्मेशन के लिए आपको इसकी बैलेंस शीट पे जाना पड़ेगा। लाइक बैलेंस शीट अगर अच्छी है तब तो ये अंडर वैल्यूड है, अदरवाइज ये पिटा हुआ स्टॉक है। तो फिर से बताऊंगा कि देखिएगा ये जो पर्टिकुलर सेक्टर का पी है इससे देखिएगा स्टॉक का पी कम होना चाहिए, तो ये अंडर वैल्यूड है। लेकिन कंफर्मेशन कैसे मिलेगा? कंफर्मेशन के लिए आपको जाना है इसके फाइनेंशियल पे। अगर इसके फाइनेंशियल ग्रोइंग फाइनेंशियल हैं, लगातार रेवेन्यू बढ़ रहे हैं, लगातार प्रॉफिटेबल कंपनी है, तो इसका मतलब ये कंपनी बहुत अच्छी है। लेकिन इसके जो फाइनेंशियल हैं देखिएगा वो इसके स्टॉक के market price को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, इसीलिए स्टॉक अंडर वैल्यूड है। तो सेकेंड चीज आपको कंफर्मेशन के लिए चेक करनी है। तीसरी चीज आपको समझ में आ गई। फिर आगे देखिएगा आपको देखना है एक्सपर्ट का व्यू, तो देखिएगा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 73% का। तो it means कि अगर कई सारे एक्सपर्ट स्टॉक को लेकर बुलिश हैं तो ये स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रांग है अपनी वैल्यू के हिसाब से, तो ये चीज आप देखेंगे। फिर आगे अगर आप देखेंगे तो आपको चेकआउट करना है शेयर होल्डिंग पैटर्न, शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखिएगा आपका एलोकेशन जो होता है वो प्रमोटर का और देखिएगा म्यूचुअल फंड का, एफ I Is का काफ़ी ज़्यादा होना चाहिए और बाकी पब्लिक का पार्टिसिपेशन कम होना चाहिए। तो ये सारे इंडिकेशन देखने के बाद आपको ये कंफर्मेशन मिल जाएगा कि स्टॉक बेटर है, ये स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रांग है। तब आप देखिएगा आराम से जाके यहाँ पे अपना ट्रेडिंग और लर्निंग कर सकते हैं। तो ये आपको अगर सच में सीखना है और इसको वेरीफाई करना है तो आपको बस एक काम करना पड़ेगा कि ये काम केवल टिकर टेप वेबसाइट से करिएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, क्लिक करिए और विजिट करिए और लर्निंग के बाद बताइए कि आपको कितना बेनिफिट हुआ। और अगर आप ऐसे ही वीडियो और चाहते हैं तो आपको बस क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है। Thank you so much.